एपिसोड में यहाँ पे रिमरू हम लोग बताते हैं कि वो यहाँ इस जगह इसलिए आए हैं ताकि वो यहाँ पे शिजू की यहाँ पे जो ख्वाहिश थी उसको पूरी कर सके, जो कि है इन बच्चों को प्रोटेक्ट करना। वो बताता है कि ये बच्चे जो है यहाँ पे दूसरे वर्ल्ड से स्पॉन हुए मतलब अर्थ से यहाँ पे स्पॉन हुए और उनके पास एक बहुत ही पावरफुल एनर्जी है जो कि इनके सोल से कनेक्टेड है। अगर वो एनर्जी ये लोग कंट्रोल नहीं कर पाते हैं तो वो लोग पूरी तरह से यहाँ पे डिस्ट्रॉय हो सकते हैं, जिससे इनकी पूरी फ़िज़िकल बॉडी भी डिस्ट्रॉय हो जाएगी एंड ये मर जाएँगे। और यहाँ पे रिमरू में बताता है कि शिजू का इसी रिग्रेट को मैं यहाँ पे वापस सही करने वाला हूँ ताकि वो एक शांति से लाइफ जी सके। हमें रिमरू बताता है कि शिजू यहाँ पे बच गई थी क्योंकि उसका यहाँ पे जो हाई एनर्जी थी ना, उसको कंट्रोल करने में उसकी डीमन स्पिरिट इफ्रिट ने उसकी मदद करी थी। हालाँकि बाद में उसने इससे कंट्रोल कर लिया था, इसीलिए रिमरू ये सारे सारे बच्चे को लेके यहाँ पे सुपीरियर स्पिरिट्स के पास जा रहा होता है। अब हम लोग यहाँ पे सीन कंटिन्यू होते हुए देखते हैं, जहाँ पे लोग एक बहुत ही बड़े दरवाजे के पास आ जाते हैं। रिमरू कहता है कि यही जगह है। हम लोग देखते हैं कि सारे सारे बच्चे यहाँ पे डरे होते हैं एंड वो लोग को बहुत अजीब सी फीलिंग आ रही थी यहाँ से। रिमरू के पूछने पे क्या तुम लोग डरे हुए हो? सब लोग कहते हैं कि हम डरे नहीं है। हालाँकि वो लोग डरे होते हैं। वो बोलते हैं कि हम लोग बहुत ही बहादुर बच्चे हैं, ये सब हमारे लिए बच्चों का खेल होगा। रिमरू यहाँ पे रंगस कहता है कि मैं आगे जाऊँगा और कुछ भी होने के इन लोगों को तुम यहाँ से लेके चले जाना। जिसमें रिमरू कहता है आप फ़िक्र मत करिए। और रिमरू यहाँ पे दरवाज़ा खोलता है। दरवाज़ा खोलते ही आगे बिल्कुल सीधा रास्ता होता है। इस पे ये लोग चलने लग जाते हैं और रिमरू बोलता है कि कोई भी यहाँ पे ग्रुप से अलग नहीं होगा, सब लोग एक दूसरे के पीछे ही चलेंगे। इसमें सब लोग हाँ बोलते हैं। अब रिमरू बोलता है हालाँकि ये स्ट्रेट रास्ता दिख रहा हो, लेकिन ये एक्चुअल में स्ट्रेट नहीं है। इंसानों को कंफ्यूज करने के लिए बहुत अच्छी टेक्निक है। और वो बोलता है कि मेरे यहाँ पे माइंड मैपिंग से मेरे को पता है कि कहाँ हमें जाना है। और हम लोग इसकी माइंड के अंदर देखते हैं जो कि काफ़ी अजीब से पजल टाइप की जगह होती है। अभी रिमरू को यहाँ पे हंसने की आवाजें आती है और बाकी बच्चों को भी आती है, जिसपे रिमरू बोलता है रुक जाओ। और हम लोग देखते हैं कि सारे सारे बच्चे यहाँ पे डर रहे होते हैं क्योंकि ये आवाज़ बहुत अजीब थी और वो हंस रही थी। अब वो आवाज़ इन लोग से कहती है डरो डरो और डरो, तुम लोग को डरा हुआ देखने में मेरे को काफ़ी मज़ा आ रहा है। अब रिमरू कहता है कि तुम कोई स्पिरिट हो, अगर तुम स्पिरिट हो तो प्लीज़ हमें यहाँ पे सुपीरियर स्पिरिट के पास आना है, तो क्या तुम हमें डायरेक्ट रास्ता दिखा सकती हो? जिसपे वो स्पिरिट कहती है बहुत अच्छे, तुम्हारे अंदर कॉन्फिडेंस तो है बच्चे। और हम लोग देखते हैं कि इनके सामने ना एक रास्ता शाइन करने लग जाता है, जिसपे रिमरू बोलता है मतलब यही रास्ता जिसमें हमें चल के जाना है। और हम लोग देखते हैं कि रिमरू और उसके सारे सारे स्टूडेंट्स इस रास्ते पे चलने लग जाते हैं। एलिस कह रही होती है कि यहाँ पे स्पिरिट्स ऑफ़ लेडी बर्ड से मिलना इतना आसान होगा क्या? जिसपे रिमरू बोलता है बिल्कुल नहीं। हम लोग देखते हैं जैसे ही रिमरू इसके एंड पे पहुँचता है, इसके सामने एक गोलम रखा होता है, जिसपे यहाँ पे वो स्पिरिट बोलती है कि तुम अगर ये टेस्ट पास कर जाते हो तो तुम मुझसे मिल पाओगे। अब रिमरू सारे सारे बच्चों से बोलता है कि तुम पीछे रहना और कुछ भी ऐसा वैसा मत करना। अब रिमरू पूछता है क्या मुझे इसको हराना है, जिसपे वो स्पिरिट बोलती है तुमने बिल्कुल सही समझा। अब रिमरू बोलता है कि मुझे लगा था कि ये थोड़ा और मुश्किल होगा, लेकिन ये तो काफ़ी ज़्यादा आसान है। वो बोलता है हालाँकि ये जो रोबोट है वो यहाँ पे कल वाले स्काई ड्रैगन से तो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल लग रहा है। अब उसको एग्जामिन करता है और बोलता है कि पूरा पूरा यहाँ पे मेटल से बना है, तो इसके ऊपर मैं यहाँ पे अपना ब्लैक थंडर नहीं यूज़ कर सकता, नहीं तो हम सबको यहाँ पे करंट लगेगा और ये बच्चे तो बच भी नहीं पाएँगे। फिर वो बोलता है कि मैं इसके ऊपर क्या यूज़ करूँ, क्या मैं इसको क्रश कर दूँ या फिर क्या। अभी अचानक से ये गोलम इसके ऊपर अटैक कर देता है और रिमरू बोलता है अरे ये तो तुम्हारा टेस्ट होने वाला था ना, तुम मुझे मारना चाहती हो क्या? इस पे वो स्पिरिट बोलती है यही तुम्हारा टेस्ट है, या तो इसको तुम खत्म कर दो या फिर खुद मर जाओ। अब रिमरू कहता है ऐसी बात है फिर ठीक है। और उसके अटैक यहाँ पे ये डॉच कर रहा था, बोल रहा था कि इतना भी मुश्किल नहीं है जितना मेरे को लग रहा था। यहाँ पे रिमरू बोलता है इसकी बॉडी पूरी पूरी मेटेलिक है एंड काफ़ी ज़्यादा पावरफुल भी है और भारी भी। वो सोचता है कि मैं इसको क्रश कर सकता हूँ। फ़िलहाल यहाँ पे रिमरू ये भी बोलता है कि गेम हो या फिर कोई एनिमे, इन सब में ये रोबोट्स की आँखें लाल की होती है। और वो सारे सारे बच्चों से कहता है तुम लोग फ़िक्र मत करो, मैं इसको बहुत आसानी से हरा दूँगा, तुम लोग बस वहाँ पे मेरा वेट करो। अब यहाँ पे रिमरू उस स्पीड से बोलता है कि अभी वो तुम्हारे पास मौका है, पीछे हट जाओ नहीं तो मैं इसको तबाह कर दूँगा। इस पे स्पीड बोलती है ट्राई कर लो। और रिमरू उसके ऊपर से कूदता है और पूरी पूरी इसको अपने स्ट्रिंग्स की एबिलिटी से बाँध देता है।
और बोलता है, बस इसका खेल खत्म होने वाला है अब। उसके एक मूव करने पे ही ये पूरा पूरा रोबोट एक जगह बन जाता है। इसमें स्ट्रीट बोलती है, मैं इसको कंट्रोल क्यों नहीं कर पा रही? ये एक जगह कैसे रुक गया? अब रिमरू बोलता है, बस अब ये ब्लास्ट होने वाला है। वो यहाँ पे हेल्थ फ्लेम को यूज़ करता है और इसके ऊपर वो उसको अटैक कर देता है। वो पूरा पूरा गुलम इसके अटैक के अंदर आ जाता है। भाई, इतना ज़्यादा पावरफुल अटैक देख के ना सारे सारे बच्चे भी इंप्रेस हो गए थे। वो बोल रहे थे कि हमें नहीं पता था कि रिमरू इतना ज़्यादा पावरफुल हो सकता है। अब हम लोग देखते हैं धीरे धीरे इसके रोबोट के जितनी भी यहाँ पे मेटल होता है, सब मेल्ट हो जाता है और सब खत्म हो जाता है। ये बैटल खत्म होने पे सारे बच्चे रिमरू के पास आते हैं और बोलते हैं, आप तो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग हो। अब मालूम पड़ गया कि आप शिजो सेंसे के बराबर के यहाँ पे पावरफुल हो। रिमरू फ़िलहाल कहता है कि अब तुम बाहर आ सकती हो, अगर तुम बाहर नहीं आती हो तो मैं तुम्हें पूरा जला डालूँगा। और वो अपने आप में फ्लेम निकालते हुए बोलता है, मुझे पता है तुम वहाँ पे छुपी हुई हो, इसलिए बाहर आ जाओ। और तभी हम लोग एक लाइट के देखते हैं जो कि बहुत ही घबराते हुए बाहर आती है और बोल रही होती है, रुको रुको रुको, मैं आ रही हूँ सामने। वो बोलती है, मैं स्पिरिट तुम्हारे यहाँ पे बुलाने पे आ चुकी हूँ, इसलिए ऐसा कुछ भी मत करना। अब वो इन लोग को अपने आप को इंट्रोड्यूस कर ही रही होती है। इस पर रिमरू कहता है, ये तो एक फेरी है। और सारे बच्चे कह रहे होते हैं तो काफ़ी ज़्यादा क्यूट है। तभी ये फेरी अपनी जीप काट लेती है। इसको देख के भाई सब लोग बोलते हैं, ये तो काफ़ी ज़्यादा केयरलेस है। गेल यहाँ पे बोलता है, ये शायद इसलिए है क्योंकि ये पहली बार यहाँ पे बिना टेलीकिनेसिस की बात कर रही है, शायद इसलिए इसने अपनी जीप काट ली। फ़िलहाल यहाँ पे ये बोलती है, मैं ठीक हूँ और तुम लोग को मेरी फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। फ़िलहाल यहाँ पे रिमरू कहता है कि तुम अब मेरे बता सकते हो कि हमें अब क्या करना है। जिसपे ये बोलती है कि मैं उन दस ग्रेट डीमन लॉर्ड्स में से एक हूँ और ये बोलती है, मेरा नाम रमरीस है। अब तुम लोग को मालूम पड़ गया ना मैं कितना पावरफुल हूँ, इसलिए मेरे नीचे झुको। जिसपे रिमरू उसको एक मुक्का मारता है और बोलता है, बस करो, अभी तुम इतनी ज़्यादा डरी हुई थी। रिमरू बोलता है, मैं तुम पे कैसे विश्वास करूँ और इस तक मज़ाक करने बंद करो, तुम डीमन लॉर्ड नहीं हो सकती। वैसे भी मेरी एक डीमन लॉर्ड फ्रेंड है और यहाँ पे वो मिलिम के बारे में बताता है। वो बोलता है कि वो इतनी ज़्यादा छोटी है लेकिन वो डीमन लॉर्ड है, तुम तो उससे ज़्यादा भी कमज़ोर दिख रही हो। जिसपे यहाँ पे ये बोलती है, तुम अगर मिलिम के बारे में बात कर रहे हो तो छोड़ ही दो। वो सिर्फ़ और सिर्फ़ स्ट्रेंथ को ही अपनी पावर समझती है और हर जगह वो अपनी स्ट्रेंथ का यहाँ पे दिखावा करती रहती है। वो बोलती है, ऑन अपोजिट मैं बहुत ही क्यूट हूँ और साथ साथ में मैं उसकी तरह यहाँ पे स्ट्रेंथ का यहाँ पे दिखावा नहीं करती। और यहाँ पे रमरीस पूछती है, फ़िलहाल तुम मिलिम को कैसे जानते हो और तुम इतने ज़्यादा पावरफुल कैसे हो, तुम अजीब हो। इसमें यहाँ पे रिमरू बताता है कि मिलिम से और मेरे से अभी हाल ही में दोस्ती हुई है। तो यहाँ पे रमरीस कहती है, मतलब तुम वो स्लाइम हो, वो ग्रेट फॉरेस्ट ऑफ़ जुरा वाले। इसमें सारे बच्चे बोलते हैं, क्या आप स्लाइम हो? और रिमरू अपना स्लाइम फॉर्म ले लेता है। वो बोलता है, माफ़ करना, मैंने तुम्हें बताया नहीं था। जिसको देख के सब लोग शॉक हो जाते हैं। और एलिस और यहाँ पे क्लोए बोलती है तो काफ़ी ज़्यादा क्यूट है। रिमरू बोलता है कि अभी थोड़ी देर शांत रहना, मैं तुम्हें सब कुछ बता दूँगा। कहना कह रहा होता है कि स्लाइम होते हुए कितने ज़्यादा पावरफुल है। यहाँ पे रमरीस बताते हैं कि मिलिम बहुत ही सालों के बाद यहाँ पे आई थी, सिर्फ़ ये बताने कि उसने अपने एक बेस्टी बना लिया है जो कि स्लाइम है। और रिमरू बोलता है ये मेरी बात हो रही है, मतलब फ़िलहाल रिमरू ये भी बोलता है कि अगर यहाँ पे मिलीम आई थी और उसने ये सब इसको बताया है, मतलब ये सच में एक डीमन लॉर्ड है। अब हम देखते हैं कि यहाँ पे रमरीस को रिमरू ने कुकीज खाने की दी है और ये इसको एंजॉय करते हुए बोल रही है, ये तो काफ़ी डिलीशियस है, फ़िलहाल तुमने मेरे पे विश्वास ही नहीं करा मैं डीमन लॉर्ड हूँ। रिमरू बोल रहा होता है कितने छोटे स्पीड में ये कितना ज्यादा खाएगी। फ़िलहाल यहाँ पे रमरीस बोलती है कि तुमने मेरे इतने मुश्किल से बनाए हुए गोलम को तहस नहस कर दिया, तुम्हें पता है मेरे को उसमें कितनी ज्यादा पावर लगी थी। और वो बताते कि इस गोलम को ऑपरेट करने के लिए उसने पूरे पूरे पांच एलिमेंट्स यूज करे थे, वाटर, फायर, विंड, अर्थ और सोल। इस पे रिमरू कहता है ये तो जाना पहचाना है, मैंने शायद ये सब चीजें कहीं सुन रखी है। और वो बोलता है मेरे हिसाब से वेस्टा भी इसी पे यहाँ पे research कर रहा था, क्या पॉसिबल है कि इसने ये गोलम वहीं उठाया है? इसमें बोलती है हाँ तुमने बिल्कुल सही पकड़ा, ये गोलम वहीं उठाया गया है। वो बोलती है कि उनका गोलम यहाँ पे डिस्टर्ब हो जा रहा था क्योंकि उसमें हीटिंग इशू आ रहा था, बस मैंने यहाँ पे स्पिरिट ऑफ़ वाटर का यूज करा और सब कुछ ठीक हो गया। और यहाँ पे रमरीस बोलती है क्यों हूँ ना मैं स्मार्ट, मुझे देख के लगता नहीं लेकिन मैं काफी ज्यादा स्मार्ट हूँ। और रिमरू कहता है कि अगर तुम्हारे पास इतनी पावर है तो मैं तुमसे एक यहाँ पे मदद चाहता हूँ, जिसपे ये इसको इग्नोर करती है। और अब रिमरू अपनी हेल्प फ़ाइल निकालता बोलता है, क्या तुमने सुना? इसमें रमरेश कहती है हाँ हाँ मैं यहीं पे हूँ, मैं सब सुन रही हूँ। फ़िलहाल रिमरू बोलता है कि मैं तुम्हारी यह हेल्प फ्री में नहीं लूँगा, फ़िक्र मत करो, मैं तुम्हारे लिए एक नया गोलम बनाऊँगा, इसलिए मेरी हेल्प करो। और यहाँ पे रिमरू पाँचों बच्चों के बारे में इस रमरिस को पूरा कुछ बता देता है कि कैसे उन लोग के ऊपर यहाँ पे एनर्जी कंट्रोल है कैसे वो दूसरे वर्ल्ड से आए हैं। इस पे यहाँ पे रमरिस बोलती है कि ये लोग काफ़ी ज़्यादा मुश्किल समय से गुजरे हैं। रिमरू बोलता है हाँ तुमने बिल्कुल सही कहा। तो क्या तुम मेरे को ये बता सकती हो कि स्पिरिट ऑफ़ लेडी बर्ड्स कहाँ मिलेगी? इस पे बोलती है, तुम्हें शायद से पता नहीं है, शायद से मैंने तुम्हें बताया नहीं कि मैं ही हूँ क्वीन ऑफ़ स्पिरिट्स। इस पे रिमरू बोलता है, अब बस भी करो, तुम डीमन लॉर्ड मज़ाक करने बंद करो। इस पे बोलती है, मैं मज़ाक नहीं कर रही, मैं सच में क्वीन ऑफ़ स्पिरिट्स हूँ। और यहाँ पे रमरिस बताती है कि मैं पहले यहाँ पे क्वीन ऑफ़ स्पिरिट्स हुआ करती थी, लेकिन फिर ग्रेस में गिर जाने की वजह से मैं यहाँ पे डीमन लॉर्ड बन गई। और रिमरू बोलता है कि ये स्टोरी पता नहीं क्यों, लेकिन ट्रस्ट वर्दी नहीं लग रही। ये बताते हैं कि ग्रेस में गिरना कितना आसान होता है। फ़िलहाल वो लियोन था ना, वो भी इसी तरह गिरा था और वो डीमन लॉर्ड बन गया था। इस पर रिमरू कहता है, क्या लियोन? उसके बारे में तुम क्या जानती हो? इसमें बताते हैं कि लियोन, वो मेरा फ्रेंड था एक्चुअली में, वो नॉर्मल ह्यूमन हुआ करता था, लेकिन वो भी यहाँ पे डीमन लॉर्ड बन गया। रिमरू यहाँ पे पूछता है कि वो डीमन लॉर्ड कैसे बन सकता है? तुम लोग डीमन लॉर्ड कैसे बन सकते हो? इसके पीछे तो कोई रीजन ही नहीं लगता। जिसमें यहाँ पे रमरिस बताते हैं कि लियोन पहले यहाँ पे हीरो हुआ करता था, लेकिन फिर वो भी ग्रेस में गिर गया होगा मेरी तरह और वो भी डीमन लॉर्ड बन गया। अब रिमरू सोचता है कि ये वर्ल्ड अजीब है, यहाँ पे कोई बंदा जो हीरो है या फिर यहाँ पे क्वीन ऑफ़ स्पिरिट्स भी डीमन लॉर्ड बन सकते हैं, कितना अजीब वर्ल्ड है ये। रमेश बता दी फ़िलहाल वो मेरे से काफ़ी वीक था, मैं उसको एक मुक्का मारती तो वो रोने लग जाता था। अब रिमरू कह रहा है कि अगर ये सब पता चल गया लियोन को कि ये कुछ इस तरह उसके बारे में बोल रही है तो पता नहीं लियोन इसका क्या करेगा। रिमरू यहाँ पे सोच रहा होता है कि ये लियोन और शिजुका यहाँ पे क्या कनेक्शन हो सकता है, और जितना मैंने सोचा था इससे ज़्यादा ये कॉम्प्लिकेटेड होता जा रहा है। यहाँ पे रमरिस बताती है कि एक टाइम तो लियोन ने जिद पकड़ ली थी कि उसको यहाँ पे दूसरे वर्ल्ड से कुछ बंदे चाहिए, और भाई उसकी जिद को पूरा करने में मेरे को काफ़ी टाइम लग गया, वो तो बस रोने ही वाला था। अब रिमरू बोल रहा होता है ये सब चीज़ें इतनी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होती जा रही है, अब मैं क्या करूँ, फ़िलहाल अभी इस बात को छोड़ते हैं। और यहाँ पे वो रमरिस से पूछता है क्या तुम मेरी हेल्प करोगी इन बच्चों की यहाँ पे जान बचाने में? इसमें पे रमरिस बोलती है फ़िलहाल मैं डीमन लॉर्ड तो हूँ, लेकिन उसके साथ साथ मैं यहाँ पे क्वीन ऑफ़ स्पिरिट्स और स्पिरिट्स ऑफ़ लेडी बर्थ भी हूँ। वो बताते हैं कि इस पूरे पूरे वर्ल्ड का यहाँ पे बैलेंस मैं मेंटेन करके रखती हूँ, और जैसा तुमने बोला मैंने तुम्हारी यहाँ पे समन को एक्सेप्ट करके मैं यहाँ पे आई हूँ, इसलिए तुम फ़िक्र मत करो, मैं इन बच्चों को हेल्प करूँगी। इसमें रमरिस का थैंक्स करता है। और हम लोग अब नेक्स्ट सीन में देखते हैं कि यहाँ पे रमरिस इन लोगों को रास्ता दिखा रही होती है जहाँ पे ये लोग सुपीरियर स्पिरिट से मिल सकते हैं। रिमरू जब इसको ट्रेनिंग के बारे में बताता है तो रमरिस बोलती है ट्रेनी, अच्छा हाँ हम लोग काफ़ी अच्छे फ्रेंड्स थे, तो मुझसे बोला कि वो वापस मिलना है मेरे से, जिसपे रिमरू हाँ बोलता है। अब हम लोग देखते हैं कि रिमरू को रमरिस एक काफ़ी ज़्यादा बड़े जगह ले आती है जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मैजिकल फ्लो हो रहे होते हैं। रमरिस बताती है कि बस यही जगह है, तुम लोग यहाँ पे सुपीरियर स्पिरिट्स को बुला सकते हो, लेकिन ध्यान रखना अगर उनका मन होगा तभी वो आएँगी। जिसपे यहाँ पे कन्या बोलता है अगर वो नहीं आए तो। अब रमरिस बोलती है अगर वो नहीं आते हैं तो तुम किसी सेपरेट स्पिरिट्स को यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। अब रिमरू यहाँ पे सोचता है सेपरेट स्पिरिट्स ये तो मैं बहुत इजिली कर सकता हूँ अपनी यहाँ पे एबिलिटी की हेल्प से, और वो बोलता है मेरे पास जो एबिलिटी है डीजनरेट, उससे मैं यहाँ पे जो पावर्स है और जो यहाँ पे मैजिक है उसको यहाँ पे सेपरेट कर सकता हूँ, तो ये काम तो मेरे लिए आसान होगा। और वो बोलता है अगर ये काम लियोन कर सकता है तो ये काम मैं भी कर सकता हूँ। अब यहाँ पे रिमरू बोलता है सबसे कि तुम लोग तैयार हो, हम लोग तुम्हारी लाइफ बचाने जा रहे हैं। और यहाँ पे फ़िलहाल रंगस ये भी बोलता है कुछ भी गड़बड़ होने पे इन लोगों को तुम बचा के ले जाना। रिमरू बोलता है कि फाइनली हम लोग उस मोड़ पे आ गए जहाँ पे मैं शिजू का जो रिग्रेट था और जो यहाँ पे उसकी ख्वाहिश थी वो पूरी कर सकूँगा। और वो बोलता है शिजू तुम कहाँ पे हो? और हम लोग यहाँ पे शिजू को देखते हैं जो कि एक पेड़ के नीचे बैठी होती है और खुश दिख रही होती है। इसी साथ गाइस ये एपिसोड यहीं पे एंड हो जाता है। आप लोग को ये एपिसोड कैसा लगा कमेंट से बताना एंड सब्सक्राइब कर दो इसका अगले एपिसोड देखने के लिए। बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.